स्वास्की इस वीडियो में मैं आप सभी से यूट्यूब इस्टूडियो के ही एक फीचर के बारे में बात करने वाला हूँ जिसका नाम है रैंकिंग बाई व्यूस अब आप मैंसे काफी सारे लोगों ने अक्सर इश्को देखा होगा जब भी आप अपनी यूट्यूब वी का फीचर होता है यह आखिर क्या होता है इसका क्या मतलब होता है और यहां पर रैंकिंग बाई व्यूस से हम किस तरह से अपने यूट्यूब चैनल को ग्रो कर सकते हैं किस तरह से हम इस टूल की हैल्प ले सकते हैं अपने यूट्यूब चैनल पर अपनी वीडियो पर ज्य ranking by views इसका मतलब है कि यहां पर आपको rankings जो है वो बताई जाती हैं उनकी views के according example के लिए कई बार जब आपनी YouTube वीडियो को upload करते होंगे तो वो first rank पर आती होगी, second rank पर आती होगी, third rank पर आती होगी लेकिन इसके साथ वहाँ पर आपको एक time भी देखने को मिलता है जिसमें included होता है first one hour, first three hour या फिर first one day या फिर first three days जिसमें आप सभी लोगों को आपकी YouTube वीडियो के uploading time के according आप सभी लोगों को एक ranking दी जाती है मान लीजे मैंने अभी कोई एक वीडियो अपलोड किया, जिसे अपलोड किये वे मुझे चार घंटे हो चुके हैं तो अब यहाँ पर मेरी जो पिछली वीडियोस होगी, उन सभी वीडियोस के according पिछले चार घंटों में कौनसी वीडियोस पर सबसे ज़्यादा व्यूस आये थे या जिस वीडियोस पर सबसे ज़्यादा व्यूस आये थे उसके according इस वीडियोस में कितने कम व्यूस हैं या फिर कितने ज़्यादा व्यूस हैं उसी के हिसाब से हमारी जो ranking है वो decide होती है मान लीजे पिछले 10 दिनों में हमने कुछ ऐसी वीडियोस upload की जिन पर कुछ खास views नहीं आ रहे थे या बहुत ही कम views आ रहे थे तो अभी हम किसी ऐसे topic पर वीडियो अपलोड करते हैं जिसमें हमें कम समय में ज्यादा views आते हैं तो ये ranking बढ़ जाती है वहीं इसके उल्टा यदि हम कोई ऐसी वीडियो upload करते हैं जिसमें past के कुछ दिनों से जो वीडियो पर views आ रहे थे उतने ही समय में उस वीडियो पर कम views आते हैं तो हमारी वीडियो की जो ranking है वो यहाँ पर गिर जाती है और इसे आप clearly वहाँ पर ranking by views में आपकी वीडियो के side में आपको जो arrows दिखाई देते हैं अगर आपका arrow green color का है और उपर की तरफ है मतलब आपकी performance जो है वो ठीक ठाक है या फिर अच्छी है इसी की तरह यदि आपका जो arrow है वो down की तरफ है और यहाँ पर dark gray color का है इसका मतलब आपकी जो वीडियो की performance है वो यहाँ पर थोड़ी सी खराब है तो basically इसका clearly मतलब यही होता है कि जब भी आप अपनी किसी भी YouTube वीडियो को upload करते हैं तो upload करने के बाद जो भी जितना भी time उस वीडियो को बीटता जाता है जैसे कि 2 गंटे, 4 गंटे, 1 दिन, 2 दिन तो हर एक time के according आपकी वीडियो की जो last 10 वीडियो होती हैं उन सभी वीडियो को आपस में compare करके YouTube आप सभी को एक ranking provide करता है जिसमें YouTube आप सभी लोगों को बताता है कि इन 10 में से आपने जो भी वीडियो upload की थी उन में से 1 गंटे में इस वीडियो पर सबसे ज़्यादा व्यूस आये थे दो गंटे में इस वीडियो पर सबसे ज़्यादा व्यूस आये थे अब मैं आप सभी लोगों से बात करता हूँ कि आखिर आप इसकी मदद से अपने YouTube चनल को ग्रो कैसे कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को इसके तीन मेंली फायदे बताने वाला हूँ अगर मैं आप सभी लोगों से पहली चीज से अर करूँ तो वो यह है कि जैसा कि आप सभी लोगों को clear है कि आप जो भी वीडियो अप्लोड करेंगे उसके अप्लोड करते ही आपको उस वीडियो का performance पता चल जाएगा कि upload करने के कितने time बाद इस topic का कैसा performance है कि जिस भी topic पर आपने video डाला है इस तरह का topic आपकी audience को पसंद है या नहीं है Second चीज आप इसके थूरू ये पता कर सकते हो कि आपकी YouTube channel पर कौन-कौन से ऐसे topic है जिस पर आपकी audience का अच्छा खासा आपको engagement देखने को मिलता है upload करते के time पर ही इससे आप अपने YouTube channel पर आपकी जो videos की ranking है उस ranking में से एक से लेकर 5 तक जितनी भी videos होती है उन videos के topics को आप sort list कर सकते हैं ये सभी वो topics हैं जिनमें upload करते ही इन सभी की अच्छी ranking आई थी और अगर अब मैं आप सभी लोगों से थर्ड चीज सेर करूँ तो वो ये है दोस्तों कि हो सकता है आप जिन भी videos को यहाँ पर upload करते हैं स्टार्टिंग में हो सकता है आपको उसकी ranking काफी अच्छी देखने को मिले या फिर काफी डाउन देखने को मिले लेकिन जब आप उसे लगातार 2-3 दिनों तक monitor करेंगे तब आपको exactly clearly पता चल पाएगा कि यह जो topic है यह आगे भी आपकी YouTube चैनल पर चलने वाला है या नहीं अगर वो topic आगे भी आपकी YouTube चैनल पर चलने वाला है तो उस video की ranking टॉप की तरफ जाएगी और यदि वो topic आपके audience को पसंद नहीं आता है या आपके audience की इसाफ़ से suitable नहीं है तो यहाँ पर उसकी जो ranking ranking है वो यहाँ पर गिरने लगेगी और लास्ट में यहाँ पर जो है वो 10th position पर पहुंच जाएगी तो वीडियो कैसा लागा आपको मुझे जरूरू बताएं अच्छा लागा हो तो एक लाइक कर दीजे चैनल को सब्क्राइब नहीं क्या सब्काइब कर दीजे लाइ और टीक क्यार